हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel VIP advance tech में। तो गाइस, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम SSC JE 2019 के प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं उनका सॉल्यूशन देख रहे हैं। जो हमारे पेपर 2018 SSC JE के थे वो एक्चुअली में 2019 में आप लोगों के कंडक्ट कराए गए थे। तो जो 2019 में कंडक्ट कराए गए थे वो 23 सितंबर को 2019 को हुआ था और एक 25 सितंबर 2019 को हुआ था। तो उसमें गाइज हम सब्जेक्ट वाइज अपना सॉल्यूशन देख रहे हैं और अभी फ़िलहाल जो हमारा सब्जेक्ट चल रहा है वो स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल चल रहा है और इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे। जैसे कि मैंने आप लोगों से बोला था कि कमेंट करके बताना कंटिन्यू करना है या नहीं, तो बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए कि इसको कंटिन्यू करना है सर। तो सेकेंड पार्ट आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ गाइज, इसमें भी हम स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के ही क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। और मैं आप लोग को बता दूंगा ये जो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए वो मैंने कहाँ से कलेक्ट किए हैं। जो हमारे पास सोर्स है वो SSC JE 2020 के नाम से जो IES master publication है उसने अपनी एक बुक लॉन्च की थी गाइज। इसमें क्या है कि आप लोगों के पास जितने भी क्वेश्चन इन्होंने कलेक्ट किए हैं वो 2004 से लेकर के 18 तक के, SSC JE के 2004 से लेकर के 2018 तक के सभी क्वेश्चन इन्होंने कलेक्ट करे हैं गाइज और काफ़ी डिटेल में यहाँ पे सॉल्यूशन हमें प्रोवाइड कराया है। कुल मिलाकर इनके पास जो है वो टोटल 35 सेट्स हैं और इन सारे सेट्स का हम सॉल्यूशन देखेंगे। अगर आप लोगों का अच्छा रेस्पॉन्स रहा तो हम आ, उसको कैसे देखेंगे, 2018 के पहले देखेंगे, फिर 2017 के सॉल्यूशन देखेंगे, फिर 2016 का, कुछ इस तरीके से हम सोल्व करेंगे, ठीक है। यानी कि हम जो सोल्व करने वाले हैं वो डिसेंडिंग ऑर्डर में करने वाले हैं इनको, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करेंगे गाइस वीडियो को बिना किसी डिले के। तो गाइस आज जो हम सेकंड चैप्टर के क्वेश्चन देखेंगे, जो हमारा सेकंड चैप्टर है वो है हमारा shear force and bending moment diagram. तो शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के जितने भी क्वेश्चन हमारे 2018 का जो Exam था उसके पूछे गए थे वो सारे क्वेश्चन आज हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। और आगे भी हम फर्दर नेक्स्ट चैप्टर पे भी मूव कर सकते हैं, वो देखना होगा कि वीडियो कितनी लंबी होती है उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। गाइस ये क्वेश्चन है हमारा 2018 Exam का है SSC JE, और ये क्वेश्चन हमारा 23 सितंबर 2019 की जो इवनिंग सेशन था गाइस उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। The slope of the bending moment diagram gives, हमको बताना है कि जो स्लोप होता है आप लोग का बेंडिंग मोमेंट का जो स्लोप होता है वो आप लोग को इनमें से क्या देता है, शियर फोर्स देता है या फिर कपल देता है, ठीक है। इनमें से आप लोग को बताना है कि कौन सा आंसर सही होगा गाइज। और भी ऑप्शन है, केवल आप इन दो ऑप्शन में सेलेक्ट करके बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। जो स्लोप होता है आप लोग का बेंडिंग मोमेंट का जो स्लोप होता है वो क्या देता है। इसका जो सही आंसर है गाइज मैं आप लोग को बता दूं, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, शियर फोर्स। जो स्लोप होता है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का, जो आपका बीएमडी जिसको आप बोलते हो, उसका जो स्लोप आप लोग को देता है वो शियर फोर्स देता है। चलिए बात करेंगे कि ये किस तरीके से होता है और इनमें क्या क्या रिलेशन आप लोग के होते हैं। तो गाइज यहाँ पे आप लोग आ जाइए।
ये बाकी के दो ऑप्शन आप लोग को और इन्होंने दिए थे, एक टेंसाइल फोर्स दिया था और एक कंप्रेसिव फोर्स दिया था, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। यहाँ पे आते हैं गाइस, इस क्वेश्चन में हम बात करेंगे जो स्लोप होता है आप लोग का बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का, वो आप लोग को क्या देता है, शियर फोर्स देता है, ठीक है। फॉर्मूला क्या होता है शियर फोर्स का, जो बेंडिंग मोमेंट, अगर आप क्या कर रहे हो बेंडिंग मोमेंट का क्या कर रहे हो डिफ्रेंसिएशन ले लो विद रेस्पेक्ट टू स्पेन, तो वो आप लोग को क्या देगा, शियर फोर्स देगा। ये रिलेशन हम डायरेक्ट सोम में पढ़ते हैं, जो मैंने आप लोगों को सोम के लेक्चर प्रोवाइड कराए उनमें इसके बारे में काफ़ी डिटेल में मैंने आप लोग को बता रखा है। उसके बाद गाइस एक और रिलेशन हमारा आता है, जो शियर फोर्स का स्लोप होता है, जो शियर फोर्स डायग्राम आप लोग का होता है उसका जो स्लोप होता है वो आप लोग को क्या देता है, इंटेंसिटी ऑफ लोड देता है। इसका मतलब क्या है कि अगर आप शियर फोर्स को क्या करो, जो स्पैन की है उसके रेस्पेक्ट में अगर आप डिफ्रेंशिएट करो तो आप लोग को इंटेंसिटी मिलती है लोड की, जो कि क्या होती है निगेटिव इंटेंसिटी हमको देता है। इन्होंने निगेटिव साइन यहाँ पर रिमूव कर रखा है, आप इसको सिंपल ध्यान रखेंगे कि जो भी आप लोग का शियर फोर्स होगा अगर आप उसको स्पैन के रेस्पेक्ट में डेरिवेशन डेरिवेटिव अगर उसका लोगे आप, तो आप लोग को इंटेंसिटी ऑफ लोड मिल जाएगा। तो ये दोनों फॉर्मूले आप लोग के लिए गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एक तो आप लोगों का जो डेरिवेटिव होता है बेंडिंग मोमेंट का वो आपको शियर फोर्स देता है, और एक आपका जो शियर फोर्स होता है उसका डेरिवेटिव आपको लोड की इंटेंसिटी देता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का क्या पूछा गया था, नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, ये जो आप लोगों का क्वेश्चन था ये 25 सितंबर 2019 की जो शिफ्ट थी आप लोगों की, जो मॉर्निंग शिफ्ट थी, उसमें ये क्वेश्चन आप लोगों का पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर 50। चलिए इसके बारे में आप लोग को बताता हूँ इसमें क्या आप लोगों से पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 50 हमसे कह रहा है, for a cantilever beam of length L subjected to a bending moment M at its free end the shape of the shear force diagram will be. Guys आप लोगों से कह रहा है कि एक कैंटिलीवर बीम आप लोग के पास है जिसकी स्पैन आप लोगों ने कितनी ली है, एल ली है, और उसका जो फ्री एंड है ना सर, उस पर आप लोग का एक बेंडिंग मोमेंट लग रहा है जिसकी इंटेंसिटी इन्होंने एम ली है। तो आप लोगों को बताना है कि जब आप इसका एस एफ डी ड्रॉ करने वाले हो, शियर फोर्स डायग्राम आप इसका ड्रॉ करने वाले हो, तो किस तरीके की शेप आप लोगों की होगी। ये चार ऑप्शन आप लोगों के पास है गाइस, इसका सही आंसर सब लोग बताएंगे कमेंट करके, इन चार ऑप्शन में से सही आंसर क्या होगा। तो गाइस मैं आप लोग को बता दूं इसका जो सही आंसर हो जाता है वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, no shear force at any part of beam. यहाँ पे कोई भी आपका शियर फोर्स नहीं होगा। अब क्वेश्चन ये बनता है कि सर कैंटिलीवर बीम था, उस कैंटिलीवर बीम पे आपने क्या किया है कि एक कंसंट्रेटेड मोमेंट लगाया, अब हमको ये बताइए कि उस पर शियर फोर्स क्यों नहीं होगा, शियर फोर्स क्यों जीरो होगा। तो मैंने कहा देखो भाई यहाँ पे आ जाओ, मैं आप लोग को समझाने की कोशिश करता हूँ। एक कैंटिलीवर बीम आप लोग को शो हो रहा होगा जिसपे एक कंसंट्रेटेड मोमेंट आप लोग का एम लग रहा है जिसकी लेंथ आप लोगों ने एल ली है। यहाँ पे क्या होगा कि आप लोग की जो रिएक्शन होगी ना, वो रिएक्शन आप लोग की जीरो होगी। केवल जो मोमेंट लगेगा आप लोगों का, जो रिएक्टेड मोमेंट होगा, जो रेजिस्टिंग मोमेंट होगा, वो आप लोगों का फिक्स्ड सपोर्ट पे आ जाएगा। लेकिन जो रिएक्शन होंगी आप लोगों की, चाहे वो हॉरिजॉन्टल रिएक्शन हो और चाहे वो वर्टिकल रिएक्शन हो, दोनों का मैग्नीट्यूड आप लोग का जीरो हो जाता है।
और आप लोग को पता है कि जैसे ही आप लोग की रिएक्शन जीरो हो जाती है तो इसका मतलब क्या है कि शियर फोर्स भी आप लोग का क्या है, जीरो होगा। और जब शियर फोर्स जीरो होगा तो शियर फोर्स डायग्राम कुछ ड्रॉ होगा आप लोग का, नहीं होगा, ठीक है। तो वहाँ पे कोई भी आप लोग का शियर फोर्स नहीं होगा। तो शियर फोर्स जो होगा आप लोग का बीम के किसी भी पार्ट पे वो कितना होने वाला है, जीरो होने वाला है, ठीक है। गाइस अगर आप लोगों को कोई भी डाउट होता है किसी भी क्वेश्चन में तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो क्वेश्चन नंबर के हिसाब से कि किस क्वेश्चन नंबर में आप लोग को डाउट है, तो मैं आप लोग को कोशिश करूँगा पूरा, ठीक है। और यहाँ पे एक और आप लोग को एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ मैं कि अगर आप लोग के पास पॉइंट लोड होता है तो उस केस में आप लोग का एसएफडी जो होगा वो क्या होगा और बीएमडी जो होगा वो किस तरीके का आप लोग का होगा, ठीक है। इस तरीके से भी आप इसको समझ सकते हो। मान लो अगर आप लोग के पास क्या है गाइस, पॉइंट लोड है तो इस केस में जो शियर फोर्स आता है आप लोग का वो एक स्ट्रेट लाइन आता है और बीएमडी जो आता है आप लोग का वो एक इंक्लाइन लाइन आता है। वहीं पर अगर हम बात करें यूडीएल के केस में तो यूडीएल के केस में आप लोग का जो एसएफडी आता है वो इंक्लाइन लाइन आता है और जो आप लोग का बीएमडी होता है एक पैराबोलिक कर्व आता है। वहीं पर आप लोग का जब यूवीएल लोड होता है जिसको आप बोलते हो यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड, तो उस केस में आप लोग का एसएफडी पैराबोलिक हो जाता है, टू डिग्री का कर्व हो जाता है और वहीं पर ये आप लोग का जो बीएमडी होता है ये क्यूबिक हो जाता है, थ्री डिग्री का कर्व आप लोग का हो जाता है। ये भी आप एडिशनल चीज़ें याद रखोगे क्योंकि यहाँ से भी आप लोग का डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार सोल्व हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन एक और हमारा बनता है यहाँ से S F D B M D से जो क्वेश्चन आया हुआ था 2018 का जो पेपर था जो 2019 में कंडक्ट कराया गया था, उसमें जो क्वेश्चन था ये था, for the beam having a uniformly distributed load W, आपका जो बीम है उस पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड आपका डब्लू पर यूनिट लेंथ है, एज सो इन फिगर, ये फिगर में आप लोग को दिखा रखा है। साथ ही कह रहा है कि the maximum positive bending moment is equal to the maximum negative bending moment. आप लोगों से कहा है कि जो भी आप लोगों का पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट है ना वो आप लोगों का इक्वल है निगेटिव बेंडिंग मोमेंट के, ठीक है। जो भी आप लोगों का निगेटिव बेंडिंग मोमेंट है वो दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि सर जो होगिंग बेंडिंग मोमेंट है ना वो आप लोग का सैगिंग बेंडिंग मोमेंट के क्या है, इक्वल है। साथ ही आप लोगों से कह रहा है कि the value of L one to L for this condition, ये जो आप लोगों को कंडीशन गिवन है ना फिगर में, इसके हिसाब से आप लोग को बताना है कि जो L1 और L है यानी कि L1 upon L का रेशियो आप लोग को बताना है कितना होगा, ठीक है। इस बीम कंडीशन के हिसाब से जो बीम आप लोग को दिखाया गया, इस बीम में आप नोटिस कर सकते हो गाइज दो सपोर्ट आप लोग के पास है, जो मिड स्पैन है उसकी लेंथ L है और जो आप लोग का क्या है ओवर हैंगिंग वाला पोर्शन है, ये आप लोग का ओवर हैंगिंग है और ये भी आप लोग का ओवर हैंगिंग है। तो इसकी जो पोर्शन की लेंथ है वो आप लोग की L1 है और जो मिड वाला पोर्शन है उसकी लेंथ L है। और जो बीम पर UDL load लग रहा है वो कितना है, W किलो न्यूटन पर मीटर का आप लोगों को दिया हुआ है, ठीक है। उसके हिसाब से आप लोग को बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन आप लोग का सही हो जाएगा। चार ऑप्शन आप लोग के पास गिवन है, चार ऑप्शन आप लोग के पास हैं, ये इन चार ऑप्शन में से बताना है। तो गाइस इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है कि आपका जो L1 है अपॉन L, L1 कौन सी लेंथ है, जो आप लोग का ओवर हैंगिंग वाला पोर्शन है, L कौन सी लेंथ है, जो मिड पोर्शन वाला लेंथ है, उनका जो रेशियो होगा ना वो one upon two root two आप लोग का होगा। अब बात ये आती है, क्वेश्चन ये बनता है कि सर ये बताइए कि सोल्व कैसे होकर के आया। तो मैंने कहा देखो भाई आप लोग को ये रिलेशन याद रखना है। कौन सा रिलेशन याद रखना है सर, अगर आप लोग की इस तरीके की कंडीशन होती है, एक आप लोग का ओवरहैंगिंग बीम होता है दोनों एंड्स पे और बीच में आप लोग का जो स्पेन की लेंथ है वो आप लोग की एल है और आप लोग का इस तरीके से सपोर्ट दिया हुआ है और यूडीएल लग रहा है, तो एक रिलेशन आप लोग का होता है जब आप लोग का होगिंग और जो सैगिंग बेंडिंग मोमेंट है वो इक्वल हो, ठीक है। आप देख सकते हो जो होगिंग बेंडिंग मोमेंट है और सैगिंग बेंडिंग मोमेंट है, अगर ये आप लोग का इक्वल हो जाता है तो इस केस में जो एल वन की वैल्यू है वो ये होती है L one is equal to L plus के टू एल वन माइनस के टू एल वन, ठीक है, इस तरीके से आप समझ सकते हो। और अपॉन में ये आप लोग का आ जाता है टू रूट टू। तो जब आप इसको फाइनली सॉल्व करते हो तो ये वैल्यू आप लोग के पास एल वन की आ जाती है। एक सेकेंड गाइज, फाइनली ये वैल्यू आप लोग के पास आ जाती है गाइज सोल्व करके एल वन की वैल्यू ये आप लोग के पास आ जाती है। जब एल वन अपॉन एल का रेशियो निकालोगे आप तो one upon two root two आ जाएगा, ठीक है। ये किस तरीके से सोल्व होकर के आता है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि सोम का मैंने काफ़ी अच्छे में डिटेल में आप लोग को लेक्चर प्रोवाइड करा रखे हैं, आप वहाँ से वो लेक्चर जा करके देख सकते हैं और काफ़ी डिटेल में आप लोग को सोल्यूशन मिल जाएगा। तो गाइज ये तीन क्वेश्चन आप लोग के थे जो आप लोग के 2018 में पूछे गए थे S F D and B M D वाले पोर्शन से, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर की, जो नेक्स्ट चैप्टर आप लोग का आ जाता है वो कौन सा है, नेक्स्ट चैप्टर का है स्लोप एंड डिफ्लेक्शन। तो यहाँ पे स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से अब हम देखेंगे कि स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से आपके जो चैप्टर्स है कौन कौन से क्वेश्चन 2018 में SSC JE में पूछे गए थे, जो पेपर आप लोग का 2019 में हुआ था, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। चलिए बात करेंगे कौन कौन से क्वेश्चन थे गाइज। देखो गाइज यहाँ पे मैं आप लोग के चैप्टर के लास्ट में आ गया हूँ। यहाँ पे देखो आप 2017 के ही केवल क्वेश्चन दे रखे हैं, तो यानी कि इसका मतलब ये है कि स्लोप एंड डिफ्लेक्शन वाले चैप्टर से 2018 में कोई भी क्वेश्चन आप लोगों से नहीं पूछा गया था। गाइज ये तो बहुत बड़ी बात है कि स्लोप एंड डिफ्लेक्शन आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है और उसके बाद भी यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। तो नेक्स्ट चैप्टर की हम बात करेंगे, चैप्टर नंबर फोर, जो कि आपका transformation of stress and strain. ये गाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, transformation of stress and strain, यानी कि जो आप लोग का स्ट्रेस एंड स्ट्रेन होता है आप लोग को देखना होता है इसमें कि वो किस तरीके से आप लोग के यूज़ होते हैं, किस तरीके से आप लोग के एप्लीकेबल होते हैं और कैसे उनका मतलब हमको रिजल्ट देखने को मिलते हैं। ये सारी चीज़ें हम देखेंगे स्ट्रेस एंड स्ट्रेन का जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसमें। तो चलिए बात करेंगे कि इस चैप्टर के कौन कौन से क्वेश्चन आए हुए थे। गाइस यहाँ से स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से सॉरी एक क्वेश्चन आप लोग का पूछा गया था 2018 में, जो 23 सितंबर का आप लोग का Exam था, जो इवनिंग शिफ्ट थी, उसमें एक क्वेश्चन आप लोग का पूछा गया था। लेकिन हाँ, जो transformation of stress and strain है उससे कोई क्वेश्चन 2018 में नहीं पूछा गया था, ठीक है। 2018 में जो आप लोगों का क्वेश्चन पूछा गया वो स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से क्वेश्चन पूछा गया। यहाँ पे आप देखोगे a cantilever beam of span L subjected to a concentrated load आप लोग का डब्लू है और उससे डिस्टेंस ए पे आप लोग को बताना है कि फिक्स्ड एंड से डिस्टेंस ए पे जो आप लोग का डिफ्लेक्शन होगा अंडर द पॉइंट लोड वो कितना होगा। ये चार ऑप्शन आप लोग के पास गिवन है, इसका सही आंसर बताएंगे। तो गाइस देखो स्लोप एंड डिफ्लेक्शन की आप लोग को मैंने शॉर्ट वीडियो बना करके डाल रखी है चैनल पे, उसमें मैंने आप लोग को जितने भी पॉसिबल केस थे वो सारे केस मैंने आप लोग को बता रखे हैं। उसमें केवल आप लोग को दो केस और एडिशनल पढ़ने हैं, मैं आप लोग को बता देता हूँ। अगर ये आप लोग का कैंटिलीवर बीम है और इसकी स्पैन क्या है आप लोग की एल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है। और आप लोग का पॉइंट लोड मान लो ये एक पॉइंट लोड था पी, अगर ये आप लोग का फिक्स्ड सपोर्ट से एल बाई थ्री डिस्टेंस पे लग रहा है तो ये डिस्टेंस आप लोग की कितनी हो जाएगी, टू एल बाई थ्री। तो इस केस में आप लोग को डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला पढ़ना है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस केस में आप लोग को डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला पढ़ना है कि डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला कितना होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बताता हूँ जो आप लोग का केस बनता है। मान लो ये आप लोग के पास कैंटिलीवर बीम था जिसकी स्पैन आप लोग की एल थी, और अब जो लोड लग रहा है ना आप लोग का वो इधर से एल बाई थ्री पे लग रहा है, और ये वाली जो डिस्टेंस है वो टू एल बाई थ्री। तो इस केस में भी आप लोग को डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला पढ़ना है कितना होता है। ये दो केस आप लोग के बच जाते हैं, जो वीडियो मैंने आप लोग को बना करके दी थी उससे अलग ये दो केस आप लोग के पास हैं, और मैं आप लोग को गाइस हंड्रेड परसेंट श्योरिटी दे सकता हूँ जो क्वेश्चन पूछा जाता है ना वो कैंटिलीवर बीम से मैक्सिमम यहीं से आप लोग का ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर आप लोग कमेंट करके कहोगे तो ये केस भी मैं आप लोग को बता दूंगा। तो फिलहाल ये केस वही बनता है आप लोग का कि एक कैंटिलीवर बीम है, फिक्स्ड सपोर्ट से ए डिस्टेंस पर आप लोग का एक पॉइंट लोड लग रहा है जिसकी इंटेंसिटी आप लोग की क्या है, डब्लू है। तो आप लोग को डिफ्लेक्शन का फॉर्मूला बताना है अंडर लोड, ठीक है। तो अंडर लोड ए के आप लोग को डिफ्लेक्शन बताना है, तो ये फॉर्मूला भी आप याद कर सकते हो। और मैं तो आप लोग को सजेस्ट करूँगा गाइज, क्योंकि आप लोगों को पता है कि केवल 30 से 40 सेकंड का आप लोगों को टाइम मिलता है एक क्वेश्चन को सोल्व करने का टेक्निकल में, तो उसमें हमें स्लोप एंड डिफ्लेक्शन से एक क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है क्योंकि इंपॉर्टेंट चैप्टर हमारे पास है। तो इसमें से आप इसका फॉर्मूला याद रखेंगे, डब्लू ए क्यूब अपॉन कितना हो जाएगा थ्री ई आई। यहाँ से एक और रिलेशन बनता है, अगर मान लो ये एक ही वैल्यू दे देते कि एल बाई थ्री है तो आप यहाँ पे पुट कर देते एक ही जगह एल बाई थ्री और फाइनल फॉर्मूला आप लोग के पास आ जाता। मान लो कि एक ही वैल्यू अगर वो एल बाई थ्री दे देता कि आप लोग का जो ये लोड है पॉइंट लोड वो फिक्स्ड सपोर्ट से एल बाई थ्री डिस्टेंस पे लग रहा है, तो उस केस में हम इसको क्या सोल्व करते हैं, W L cube upon three का क्यूब कितना हो जाता और ट्वेंटी सेवन हो जाता, और ट्वेंटी सेवन की थ्री से मल्टीप्लाई करा देते हो कितना सात इक्कीस और कैरी कितना हो गया दो, तीन दूनी छः और दो कितना हो गया छः और दो आठ, तो कितना आ जाता है आप लोग का एट्टी वन ई आई आप लोग का ये आ जाता। अगर ये एल बाई थ्री पर होता तो इधर की डिस्टेंस कितनी हो जाती टू एल बाई थ्री। इस तरीके से भी आप इसको सोल्व कर सकते हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आप लोग के पास हो जाता है। जो transformation of stress and strain है, जिसको हम क्या बोलते हैं, चैप्टर का नाम हमारा कॉम्प्लेक्स होता है, इसका नाम कॉम्प्लेक्स स्ट्रेस एंड स्ट्रेन होता है। तो गाइस इस चैप्टर से क्वेश्चन 2018 में कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, जबकि अगर मैं आप लोग को बताऊं कि जो आप लोग का Exam हुआ था 2017 वाला, उसमें गाइस को मतलब काफ़ी क्वेश्चन जो थे आप लोग के वो पूछे गए थे। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की बात करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर हमारा कौन सा आ जाता है, नेक्स्ट चैप्टर है गाइज आप लोग के पास चैप्टर फाइव है, जिसका नाम है बेंडिंग स्ट्रेस इन बीम। तो बेंडिंग स्ट्रेस इन बीम से हम देखते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन हमारे बनते हैं, जो M upon I is equal to sigma upon Y is equal to E upon R, ये हमारे पास एक बेंडिंग इक्वेशन होती है जिसका हम यूज़ करके इस चैप्टर के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन हमारे 2018 में पूछे गए थे इस चैप्टर से। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सब्जेक्ट वाइज और चैप्टर वाइज हम चल रहे हैं, तो हो सकता है गाइस ये चीज़ आप लोगों के लिए काफ़ी आसान हो जाए और इससे आप लोग को ये भी पता लग जाएगा कि कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है और कौन से से कितने क्वेश्चन आप लोग के पूछे जाते हैं।
तो गाइज जो आप लोग का बेंडिंग स्ट्रेस वाला चैप्टर था उससे ये क्वेश्चन आप लोग का पूछा गया था तेईस सितंबर 2019 को मॉर्निंग शिफ्ट में, क्वेश्चन नंबर 29। इसमें कह रहा है which of the following is an assumption made in theory of simple bending. तो गाइज इस सिंपल बेंडिंग जो हमारी बेंडिंग थ्योरी होती है, जो हमारी M upon I is equal to sigma upon Y is equal to E upon R, ये बेंडिंग इक्वेशन जब हम ड्राइव करते हैं तो उस मटेरियल को लेकर के, जिस मटेरियल को लेकर के हम ये इक्वेशन ड्राइव करते हैं उसमें कुछ अजम्पशन हम लेकर के चलते हैं, कुछ अजम्पशन हम ड्राइव करते हैं, तो उनमें से बताना कि इनमें से बताना कि कौन सा अजम्पशन आप लोग का है, ठीक है। कुछ अजम्पशन आप लोग को गिवन है। सबसे पहले कह रहा है the material of the beam is not homogeneous, material का जो बीम है वो होमोजीनियस नहीं होना चाहिए। ये तो भाई गलत बात है। सबसे पहला अजम्पशन ही हम ये लेते हैं कि मटेरियल का जो बीम है आप लोग का, जो बीम आप लोग का बना हुआ है वो होमोजीनियस होना चाहिए, लेकिन ये कह रहा है कि नहीं होना चाहिए, तो ये तो आप लोग का गलत हो जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे बी की, the value of Young modulus vary varies in tension and compression. जो आप लोग का यंग मॉडुलस होता है ई, ठीक है, उसकी जो वैल्यू है आप लोग की कंप्रेशन और टेंशन में वो आप लोग की वेरी करनी चाहिए, चेंज होनी चाहिए। नहीं भाई, अगर वो होमोजीनियस मटेरियल होगा तो यंग मॉडुलस तो आपका all over the cross section उसका सेम हो जाएगा ना। आप सोचो अगर आप लोग का मटेरियल होमोजीनियस होगा तो ई तो आपका ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, तो इसका मतलब ये भी आप लोग का क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे सी की, the beam material within elastic limit does not obey Hooke's law. आप लोग का जो मटेरियल है वो इलास्टिक लिमिट के अंदर हुक्स लॉ को फॉलो नहीं करना चाहिए, गलत, ठीक है। वहाँ पे उन्होंने ये भी अजम्पशन लिया था कि जो भी मटेरियल है आप लोगों का वो हुक्स लॉ को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। और हुक्स लॉ बोलता है आप लोग का जो स्ट्रेस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्ट्रेन के up to the proportional limit और विद इन the elastic limit. याद रखेंगे up to the proportional limit और with in the elastic limit जो स्ट्रेस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्ट्रेन के। नेक्स्ट आता है फोर्थ, यहाँ पे कह रहा है कि the beam is in equilibrium, बिल्कुल ये आप लोग का अजम्पशन बिल्कुल सही हो जाता है। जो नेक्स्ट इन्होंने लिया था वो यही कहा था अजम्पशन में कि जब आप बेंडिंग इक्वेशन को ड्राइव करोगे तो आपका बीम जो है ना वो किस में होना चाहिए, इक्विलिब्रियम में होना चाहिए। इसका मतलब क्या है सर, जो नेट फोर्सेज है उनका सम क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है, जो भी नेट फोर्सेज है उनका सम क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे गाइस जो इससे क्वेश्चन पूछा गया था, तो एक क्वेश्चन और है जो क्वेश्चन नंबर थर्टी है आप लोग का, ये और क्वेश्चन पूछा गया था आपका, जो आप लोग का तेईस पच्चीस सितंबर का जो Exam था, मॉर्निंग शिफ्ट में आप लोग का Exam हुआ था, इसमें पूछा गया था a circular shaft of diameter D length L is subjected to a torque T, bending moment M, the ratio of maximum shear stress to the bending stress. Guys आप लोग को बताना है जो रेशियो होगा आप लोग का, जो मैक्सिमम शियर स्ट्रेस आप लोग का होता है और जो बेंडिंग स्ट्रेस आप लोग का मैक्सिमम होता है, उस केस में आप लोग को बताना है इन दोनों का रेशियो जो होगा वो क्या होगा। किस केस में बताना है, जब एक शाफ्ट आप लोग के पास है सर्कुलर शाफ्ट, और उस पर आप लोग का क्या है गाइस, जो ट्विस्टिंग टॉर्क है आप लोग का टी लग रहा है और जो आप लोग का बेंडिंग मोमेंट आप लोग का वो एम लग रहा है। तो गाइस ये क्वेश्चन जो है हमारा वो उस वाले टॉपिक से है जो हमारा बेंडिंग और जो टॉर्जन कंबाइन रूप से जब आप लोग का एक शाफ्ट पे अप्लाई होता है तो उस टॉपिक से ये क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन ये बनता है सर एक बार हमको बताइए कि किस तरीके से दोनों अप्लाई होते हैं। तो पहले मैं आप लोग को आंसर बता देता हूँ गाइस, इसका जो सही आंसर है आप लोग का वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है, ठीक है। किस तरीके से ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है मैं आप लोग को बताता हूँ। जो हमारा मैक्सिमम होता है, जो मैक्सिमम टॉर्क हमारा आता है इस केस में निकल करके, वो होता है sixteen T upon pi D cube, ये फॉर्मूला आता है। और जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट का हमारा आता है इस केस में निकल करके, वो हमारे पास होता है thirty two M upon pi D cube. जब आप इसको सोल्व करोगे तो ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और सिक्सटीन से गाइस टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से फॉर्मूला आ जाएगा टी अपॉन टू एम आप लोग का सोल्व होकर के आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है आप लोगों का, ठीक है। मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा गाइज एक डायग्राम की हेल्प से कि किस तरीके से आप लोग का जो टॉर्क है और जो आप लोग का बेंडिंग मोमेंट है कंबाइंड रूप से आप लोग का अप्लाई होता है किसी भी शाफ्ट पर। चलिए मैं आप लोग को एक डायग्राम दिखाता हूँ। ये देखो गाइज एक शाफ्ट आप लोग को शो हो रही होगी डिस्प्ले पे, यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा ये जो शाफ्ट थी हमारी, हमने इसको वन एंड पे तो फिक्स कर रखा है और सेकंड एंड पे क्या है ये फ्री है, ठीक है। वन एंड पे फिक्स्ड है और सेकंड एंड पे आप लोग की फ्री है। ये एक्स एंड पे फिक्स है और वाई एंड पे आप लोग की फ्री है। यहाँ पे क्या है कि जब ये शाफ्ट रोटेट करेगी तो इसके ऊपर एक टॉर्क अप्लाई होता है। क्या अप्लाई होता है, टॉर्क अप्लाई होता है। और इस पे गाइज एक हमने एक्सटर्नल फोर्स अपना एफ अप्लाई किया हुआ है। इस फोर्स एफ की वजह से क्या होगा, ये शाफ्ट नीचे की तरफ बेंड करने की कोशिश करेगी। तो इसकी वजह से क्या होता है गाइज, एक बेंडिंग मोमेंट आप लोग का जनरेट होता है और जो शाफ्ट घूमती है रोटेट करती है उसकी वजह से एक टॉर्क आप लोग का जनरेट होता है। तो इस प्रकार आप लोग का दो चीज़ें, एक तो आप लोग का बेंडिंग मोमेंट और एक आप लोग का टॉर्क, दोनों क्या है कंबाइन, यानी कि एक साथ आप लोग का अप्लाई होता है एक ही शाफ्ट पर। तो इसको बोलते हैं combination of bending moment and torsion of a shaft. इस वाले टॉपिक से आप लोग के क्वेश्चन बनते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आप लोग को सोम के जो लेक्चर मैंने आप लोग कराए हैं आर एस कुर्मी बुक से, उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में आप लोग को ये चीज़ें बता रखी हैं, ठीक है। तो चलिए गाइज नेक्स्ट हम बात करेंगे या फिर इस वीडियो को हम यहीं पर रोकते हैं। आई थिंक हमारी वीडियो 20 मिनट की हो चुकी है। छोटे छोटे लेक्चर मैं आप लोगों को गाइज इसके दूंगा, ठीक है। और सारे ही टॉपिक वाइज, यानी कि सबसे पहले तो सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट वाइज के भी अंदर टॉपिक वाइज, ठीक है, जो आप लोग के टॉपिक वाइज या चैप्टर वाइज क्वेश्चन है वो हम प्रीवियस ईयर के देखेंगे। तो thank you so much guys for watching this video.